अलो बच्चों आज को जो हमारा लेक्चर है वो है सिग्निफिकन फिगर जिसमें हम सीखने वाले हैं कि 2 कभी भी 2.0 के बराबर नहीं होता है कन्फ्यूज हो गए समझते हैं इसको तीरी देखो फर्स्ट आफ आप यह समझो कि हमारा जो भी मेजरमेंट है उसमें हमेशा एरर होता है तो इसे मानलो मैंने कोई लेंथ ली 135.2 cm तो उसमें एरर है प्लस माइनस 0.1 cm का तो आप खुद जानते हैं यह एरर जो है बार बार हर जगा लिखना बहुत ही difficult task है तो इसलिए scientific community ने सोचा कि हम क्यों न कोई एक shortcut तरीका बनाए error को represent करने का तो वहाँ पर उनको तरीका मिला significant figures significant figure क्या है it is a shortcut way of expressing the degree of accuracy और यहाँ पर दूसरा point क्या है रखना है कि we only present the values that we know and do not add any extra digits in the measurement मतलब कि मुझे जो information पता है में वही आपको present करूँगा मैं अपने मन से कोई extra information in the form of extra digits add नहीं कर सकता तो जिसे मेरा कोई measurement अगर 2 cm है तो इसका मतलब वो 2 cm तो है 2.2 cm भी हो सकता है तो आगे का extra digit मुझे नहीं पता है तो इसलिए इसको बोलना कि this is 2.0 cm वो गलत होगा तो जैसे मैं example मैंने ये tape को use करके एक table की length measure की वो length मुझे मिल रही है 122.3 cm इसका मतलब क्या है कि मैंने table की length L है वो 122.3 cm है पर यहाँ पर least count error लगा दे हम plus minus 0.1 cm इसका meaning ये हुआ कि जब की length है वो less than equal to 122.4 cm है और greater than equal to 122.2 cm है तो 122.3 के बाद आगे क्या आएगा digit वो मुझे नहीं पता मेरी measurement 122.31 हो सकती है 122.32 हो सकती है 122.33 हो सकती है कुछ भी हो सकती है तो क्योंकि मुझे ये third digit second decimal place वाली number मुझे नहीं पता है तो मैं उसको अपने मन से add नहीं कर सकता तो मैंने significant figures बस यहाँ पर limit हो जाते हैं तो अगर मैं आपको पूछो यहाँ पर significant figures कितने हैं तो आप बोलोगे चार 1,2,3,4 यहाँ पर 4 significant figures हैं मतलब यहाँ तक मुझे अपनी information पता है उसके आगे के information नहीं पता तो that means significant figure it is a method of indirectly telling the least count error जैसे मैंने अगर measurement को सिर्फ लिखा 122.3 cm तो इसका मतलब यह की मेरा last significant figure है last significant figure तो मतलब यह मुझे इसके आगे के information नहीं पता तो इसका मतलब यह हुआ की यही मेरा least count बन चुका है मतलब मेरा least count कितना है 0.1 cm तो instead of writing in the long way plus minus 0.1 cm मैंने shortcut में यहां पर लिखके छोड़ दिया और सारी scientific community ने आपस में decide किया कि इसका meaning यह है कि आपका least count यहां पर आके खतम हो जाता है तो एक और example लेते हैं जैसे मेरे पास यहां पर एक cat है आपने बूचा sir इस cat की age कितनी है तो मैंने बोला इस cat की जो age है वो है 2 years अब आप बोलोगे sir क्या मैं इसको 2.0 के बराबर लिख सकता हूँ क्या मैं बोलूँगा नहीं अगेन आपकी problem आ जाती है यहां पर least count की तो मैंने आपको सिर्फ इतनी information दी है उसकी आगे की information बता ही नहीं है इस information का meaning क्या है कि cat की age जो है वो 2 years यहां फिर उससे ज़ादा होगी है ना उससे कम तो नहीं बड़ उससे ज़ादा होगी तो वो 2.0 exactly नहीं है 2.0 का meaning हो गया कि उसका जो birthday है वो today है Today is the birthday तो मैंने आपको यह तो बताया नहीं है cat का birthday आज है तो इसकी age 2.0 नहीं है तो मानलो मेरे cat की जो birth date है वो है 4 May 2020 और आज की जो date है वो है 30 August 2022 मतलब मेरे cat को 2 साल तो हो चुके है राइट बट exactly 2.0 years मेरे cat की age कब हुई थी वो हुई थी 4 May 2022 की तारीख को मतलब इसके exactly 2 साल बाद cat की age 2.0 years होगी मतलब मुझे plus 3 months और add करने पड़ेंगे तो मैं बोल साल था हूँ की cat की जो age है वो है 2 years 3 months तो इसको मैं decimal में लिए सकता हूँ 2.25 years और इसी लिए मैंने बोला कि आपका 2 equal to 2.0 नहीं होगा क्योंकि 2 आपका equal to 2.25 भी तो हो सकता है 2 equal to 2.25 तो यही आपका funda है significant figure का जितनी information आपको पता है उतना present करो उससे आगे जादा smart बनने की जरुरत नहीं है तो scientific community ने significant figures के जो rules बना है अब हम उनको समझते हैं देखो कई books में आपको ना rules काफी lengthy, long confusion वाले sentence में लिखे होंगे but उनको आप short में इन तीन sentence में summarize कर सकते हो यही आपके तीन main rules है पहला rule यह बोलता है कि all leading zeros are significant जैसे मालो मैंने कोई number लिखा 00203 तो यहाँ पे leading zeros मतलब क्या जो starting के zero आते हैं वो useless हैं तो मैं इनको cancel out कर सकता हूँ correct second rule बोल रहा है कि all trailing zeros are significant in decimal numbers तो मेरे पास मालो एक decimal number है 0.02300 तो यहाँ पे आपके जो leading zeros हैं वो तो useless हैं बट जो end के zeros हैं वो significant है तो यहाँ पे significant figure कितने होंगे 4 होंगे क्यों क्योंकि हमारे पास यहाँ पे decimal number है यह decimal लगा हुआ है न तो इसमें आपको यह rule follow करना है लेकिन जब decimal नहीं हो वहाँ पे तीसरा rule आता है कि all trailing zeros may और may not यह बहुत important है may और may not be significant in integers तो जिसे मेरे पास number है 2,0,3,0,0 तो यहाँ पे जो पहले तीन numbers हैं पहले तीन digits हैं वो तो significant हैं बड़ यह आगे के digit significant हैं या नहीं वो confusion में है उसके लिए कुछ extra information की ज़रत पड़ती है वो हम बाद में discuss करेंगे ठीक है अब इसके लब कुछ दो rules और हैं जो काफी obvious हैं क्या हैं कि all non zero digits are significant जैसे हमारे यहाँ पे 2 है 3 यह तो obviously significant है न लेकिन साथ ही साथ इन दोनों के बीच में जो zero है वो भी significant हो जाता है मतलब यह मेरी information को convey कर रहा है यह मेरी information को convey कर रहा है यह मेरी information को convey कर रहा है ठीक है obvious ही बात है तो इसमें कुछ ज़्यादा सोचनी की ज़रूत नहीं है और exact number has infinite significant figures जैसे बात करें अगर मैं बोलू 2 तो अगर यह मेरा 2 जो है वो एक number है है ना जैसे हम counting करते हैं 1,2,3,4 तो अगर यह counting वाला number है तो यह exact number है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपका 2 equal to 2.0 है equal to 2.00 है equal to 2.0000 जितने 0 पीछे add करने हो आप कर सकते हो correct लेकिन अगर वहीं पे आपका 2 जो है वो क्या है centimeter हो लिखा है मालो तो वो क्या हो गया measurement हो गया तो यह क्या है measurement है वो number नहीं है वो counting वाली value नहीं है तो इसलिए मैं यहाँ पे 2 centimeter को 2.0 centimeter नहीं लिख सकता मैं अपनी मर्जी से extra significant figure add नहीं कर सकता तो यह significant figures के सारे rules को अब हम थोड़ा practice करते है यहाँ पे देखो आपको कुछ numbers दिख रहे है न तो पूछा गया है find number of significant figures in each of the following मतलब जब भी significant figures है उनको count करके हमें वो answer के form में लिखना है तो पहला number देखो आपके पस क्या है 2, 3, 0, 5 तो देखो आपका first rule जो है वो starting zeros के साथ deal करता है तो यहाँ पर starting में कोई 0 है क्या? नहीं है second and third rule जो है आपका वो trailing zero यहाँ फिर end के जो 0 है उनके साथ deal करता है तो यहाँ पर ending में भी कोई 0 है क्या? नहीं है, तो that means यहाँ पे मेरे पास 4 significant figures है, मैं यहाँ पे लिख दूंगा 4, 2, 3, 0, 5 4 के 4 significant है second example में भी कुछ वैसा ही हो रहा है starting में कोई 0 नहीं है, end में कोई 0 नहीं तो कोई confusion नहीं है यहाँ पे मेरे पास 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पे 5 significant figures है third example देखते है यहाँ पे starting में 0s है तो यह दोनो बिकार है लेकिन उसके बाद एक important non zero digit हा गया तो यह significant है ending में कोई 0 है क्या, नहीं है फिलाल तो तो यह 1 भी significant है लेकिन जो बीच में 0s है यह भी सारे के सारे significant है तो मेरे पास कितना हुआ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यहाँ पे 8 significant figures होंगे अब next हमारा example है 007023 तो again यहाँ पे starting के 0 useless हैं, बेकार हैं, हटा दो फिर 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पे 4 significant figures हैं अगला example है decimal वाला है पर again यहाँ पे starting 0 आपके useless हो जाते हैं इनका कोई काम नहीं है तो मैंने पास significant figures सिर्फ कितने हैं 3 है next example में again पहला 0 useless है then 1, 2, 3, 4 4 significant figures होंगे अगला example आप बताओ कितना होना चीज़ significant figures यहाँ पे अब यहाँ पे बात हो रही है trailing zeros की, end के zeros की तो यहाँ पे देखो आपके पास decimal point है मतलब यह decimal number है तो decimal number में क्या बोला है all trailing zeros are significant तो that means यहाँ पर यह significant है यह भी, यह भी, यह भी, यह भी मतलब कितने 5 significant figures होंगे अब next question में देखो जरा यहाँ पे starting में भी 0 है ending में भी 0 है लेकिन याद क्या रखना है यहाँ पे decimal point है तो starting के 0 तो हमेशा insignificant होते हैं लेकिन ending के 0s significant है तो मतलब यहाँ पे 1, 2, 3, 4 4 significant figures होंगे ठीक है next example में आपके पास है 370.0 तो again क्योंकि decimal point है तो ending 0 significant है तो 1, 2, 3, 4 यहाँ पे 4 significant figures हैं अब बच्चों बात आती है integer की जिसमें end में भी 0 है तो यह last का 0 जो है यह may और may not भी significant इसलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है question mark तो मतलब यहाँ पे 3 और 7 यह दोनों तो significant हैं तो मैंने significant figure 2 हो सकते हैं या फिर अगर मैं end का 0 भी मालनू significant है तो 3 significant figure भी हो सकते हैं तो इसका answer 2 और 3 होगा तो same यहाँ पे भी अब देखो 3 और 7 significant हैं तो मेरे पास significant figure 2 हो सकते हैं या फिर अगर मेरा यह 0 significant है तो यह 3 मिलके होगे 3 significant figure या फिर अगर last वाला 0 भी significant है तो मेरे पास 4 significant figures हो जाती है तो यहाँ पर answer हो सकता है 2 या फिर 3 या फिर 4 तो दिखोए जो trailing zeros है integers के उसमें काफी confusion है यह confusion को ज़रा और अच्छे से समझो मालो मेरे पास एक length है जो मैंने measure करके निकाला कि वो 32.0 meter है तो यहाँ से आप information क्या निकालते हो कि मेरा least count जो है यहाँ पर आके खतम होता है इसलिए मैंने यहाँ ता information को present किया है और क्योंकि यह decimal है तो यहाँ पर तीन significant figures होने चाहिए पर अगर मैं इसी length को convert कर दो centimeter में तो यह कितनी हो जाएगी 3,2,0,0 centimeter हो जाएगी क्या पर अगर आप observe करो तो मेरा least count तो यहाँ पर आके खतम हो रहा है तो यहाँ पर आके खतम हो रहा है तो इसे मेरे पास significant figure सिर्फ तीन है last zero मैंने बस add किया है क्योंकि मुझे value को centimeter में show करना था पर मेरा last का zero significant नहीं है तो यहाँ पर देखो अजीब सा confusion हुआ last का एक zero significant है बट दूसरा zero significant नहीं है तो ऐसे बहुत सारे confusion आ सकते हैं जब भी आप integer से deal करते हो तो इसलिए हमें कुछ और rules की ज़रूरत पड़ेगी तो इस confusion को दूर करने के लिए scientific community ने दो rules दिये हैं जिससे हम easily identify कर सकते हैं कि trailing zero हमें कहां तक significant लेना है तो पहला rule ये दिया scientific community ने कि जो आपका सबसे आखरी significant digit है उसको mark कर दो mark the last significant figure तो इसे example ले मेरे पास जो L थी वो थी 3200 cm तो हमने देखा था भाई हमारी significant figure तो यहाँ पे खतम हो रही है तो मैं इसको marking दे दू marking कैसे दे दी मैंने उसको underline कर दिया तो underline करने का meaning ये हुआ कि मेरे significant figure यहाँ पे आके खतम हो जाते हैं यह जो extra digit है वो बिकार है correct मैं बाद significant figure कितने हो गए 3 एक और तरीका marking करने का आप क्या लिख सकते हो L equal W से तो 3200 cm है तो आप last 0 के उपर में बार लगा दो एक ही बात है कोई फ़रक पड़ता नहीं है तो again यहाँ पे आपको significant figure कितने मिले 3 मिल गए जो दूसरा तरीका है significant figures identify करने का है वो है कि आपका जो भी measurement है उसको आप scientific notation में लिखोगे scientific notation क्या होता है उसमें आपका decimal के पहले सिर्फ एक number रहना चाहिए तो जैसे मुझे मान लो लिखना है L equal to 3200 cm इसमें significant figure यहाँ पे आके खतम होता है तो इसको मैं scientific notation में कैसे लिखोगा मैं इसको decimal में convert करूँगा तो decimal में तो आपको पता है कि भाई जो ending 0 तो significant होते हैं तो क्योंकि यहाँ पे 3 significant figure है तो decimal में भी कितने आगए 3 significant figure आगए अब लेकिन आपका 3.2 is not equal to 3200 तो इसलिए आपके यहाँ पे क्या करोगे into 10 to the power लिख दोगे 3 cm समझ में आया मैंने इसको इस form में लिख दिया मैंने into 10 power जो भी suitable number है वो मैंने लगा दिया तो यहाँ से मुझे क्या पता चल रहा है मैरे significant figure 3 होंगे एक और example ले मान लो 3.6500 into 10 to the power 10 cm है इसका meaning क्या हुआ यहाँ पे significant figure कितने है 1, 2, 3, 4, 5 significant figure है तो scientific notation में हम सीदे सीदे हर number को decimal में convert कर दे रहे हैं और decimal में convert करते हैं हमारा rule number 2 लग जाता है कि all trailing zeros are significant तो again कुछ question ट्राइ करने है significant figures के counting पे तो यहाँ पे बोला गया है कि express the following in scientific notation पहला question है आपका 2400 meter with least count 10 mm आपका least count 10 mm है मतलब क्या मेरी information यह पहले 3 digits तक correctly convey हो रही है last का digit यहाँ पे insignificant है तो मैं इसको scientific notation में कैसे लिखूंगा 2.40 into 10 to the power 2 meter है ना यह देखो यह number exactly इसके बड़ाबर है पर यहाँ पे क्योंकि decimal है तो मैं exactly significant figures को यहाँ पे mention कर पा रहा हूँ कितने हैं 3 है second question देखो आपके पास यह number है जिसमें आप देखो इस zero को किया गया है underline मतलब मेरे significant figure यहाँ पे आके खतम हो जाते हैं तो इसको मुझे scientific notation में लिखना है ताकि मेरे पास कोई confusion ना बचे तो मैं इसको कैसे लिखूंगा इसको मैं लिखूंगा पहली बात तो starting के zeros को हटा दो कोई काम के नहीं है आगे जो है मेरे पास 3.6050 एक, दो, तीन, चार, पाँच है ना पाँच significant figure है तो यहाँ पे भी कितने हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच significant figure है लेकिन मुझे into 10 to the power भी कुछ लिखना पड़ेगा यहाँ पे तो कितना लिखूँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे तो यहाँ पे आज़ेगा into 10 to the power 6 तो यह number को मैंने scientific notation में convert कर दिया ताकि significant figures का confusion पूरा गायब हो जाए चलो तो अब third question ट्राइ करो आप convert 34.0 meter तो millimeter अगीन यहाँ पे आप देखो significant figure आपके पास कितने है एक, दो, तीन significant figure है तो पहले तो आप इसको simply convert कर दो 34.0 meter कितना होगा आपका 34,000 millimeter हो जाएगा लेकिन क्योंकि मेरे पास सिफ तीन significant figure है तो मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ underline to signify मेरे significant figures कहाँ पर है अब इसको मैं scientific notation में convert करूँगा तो यहाँ आपका 3.40 into 10 to the power कितना 1, 2, 3, 4 तो यहाँ आप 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 10 to the power 4 millimeter तो आप देखो यह decimal number बन गया यहाँ पे 3 significant digits आ गए जो कि मेरे question को satisfy कर रहा है झाल